ज्यान सागर और वास्तु टिप्स में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा वास्तु टिप्स बताऊंगा जिसके प्रयोग से आपकी धन संबंदे समस्समस्याएं दूर होंगी। अपार्धन चाहिए तो दच्छवर्टी संख का ऐसे करें प्रयोग। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकान को दबाना ना भूलें। जो तिस वास्तु सास्त वसी करार रिलेटेड वीडियो अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। दोस्तों तंतर सास्त्र में दच्छवर्टी संख का विशेश महत्व है। इस संख को विधी विधान पुर्वक घर में रखने से कई प्रकार की बाधाएं दूर हो जाती हैं। और धन की कभी कमी नहीं होती है। दच्छवर्ती संक के अनेक लाब हैं लेकिन इसे घर में रखने से पहले इसका सुद्धी करण अवस्य करना चाहिए दच्छवर्ती संक को आप किसी भी पूजा सामगरी के दुकान से या दिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक के द्वारा ऐल्लाइन खरीच सकते हैं दोस्तों आए जानते हैं दच्छवर्ती संक को किस तरह सुद्ध किया जाता है दोस्तों लाल कपड़े के उपर दच्छे वर्टी संख को रख कर इसमें गंगा जल भरें और कुछ के आसन पर बैठ कर आगे बताये गए मंत्र का पांच माला जब करें दोस्तों मंत्र इस प्रकार है ओम श्री लच्छमी सहोधराय नमा दोस्तों इस मंत्र का आपको पांच माला जब करना है दोस्तों आप सुध करने के लिए किसी भी सुभ दिन जो आपके लिए अच्छा हो का चैन कर सकते हैं प्राता काल असमानाधि करके इस प्रक्रिया को करना है। अभिसाप, तंत्र मंत्र, आदी का प्रभाव भी समाप्त हो जाता है। 3. किसी भी प्रकार के टोने टोटके इस संख के आगे निश्फल हो जाते हैं। दच्छव वर्ती संख जहां भी रहता है वहाँ धन की कोई कमी नहीं रहती है। 4. इसे घर में रखने से सभी प्रकार की नाकारात्मक उर्जा स्वता ही समाप्त हो जाती है। और घर में सकारात्मक उर्जा का प्रसार होता है। दोस्तों धच्छव वर्ती संख के इस प्रयोग को अपना कर अपने जीवन को आप सुखी बना सकते हैं। ठन सम्मंदेश समस्याओं को दूर कर सकते हैं दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइप करें जादे से जादे सेर करें तथा हमारे चैनल को सस्क्राइब करें धन्यवाद दोस्तों